Hello students, all of you are welcome here Math 24 into 7 channel. Today's topic is how to find prime numbers from 1 to 100. Hello students, क्या आपको पता है Prime number कौन से होते हैं? Yes, you know, prime number वो होते हैं जो या तो वन की टेबल में कैंसिल हो या फिर अपने आप की टेबल पर कैंसिल होते हैं, यानी कि जिनके दो फैक्टर होते हैं उनको हम Prime number बोलते हैं, और जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर होते हैं उनको हम composite numbers बोलते हैं। जैसे भी ये वन है, वन का केवल एक ही फैक्टर है, ये अपने आप की टेबल पे ही कैंसिल हो रहा है, किसी और टेबल पे कैंसिल नहीं हो रहा, तो इसलिए ये वन जो है न तो ये Prime number है और न ही ये composite numbers है। अब टू, क्या टू वन की टेबल से कैंसिल हो रहा है? यस। क्या ये टू अपनी टेबल से कैंसिल हो रहा है? यस। क्या ये किसी और टेबल से कैंसिल हो रहा है? नो। तो हमारे पास सबसे पहला Prime number आ गया है टू। अब हमने वे नंबर देखने हैं जो टू की टेबल में आते हैं। जो नंबर टू की टेबल में आते हैं अब वो सभी नंबर composite numbers हो गए, क्योंकि उनकी दो से ज़्यादा फैक्टर हो गए। जैसे ये फोर है, फोर वन की टेबल में आता है, फोर टू की टेबल में आता है और फोर टू की टेबल में आता है। इसके फैक्टर हो गए वन टू फोर, इसलिए ये Prime number नहीं है, ये इसको हम कैंसिल कर देंगे। इसके बाद सिक्स है, सिक्स वन की टेबल में आते हैं, टू की टेबल में आ गया, थ्री की टेबल में आ गया और सिक्स की टेबल से भी कैंसिल हो रहा है, इसलिए ये भी Prime number नहीं है। ये दो नंबर कौन से हैं? Composite number. इस तरह से हमने देखा कि जो टू की टेबल में आ रहे हैं, टू की टेबल में जितने भी नंबर हैं उन सभी नंबर को हम composite numbers कहेंगे, यानी कि इन सभी नंबर के दो से ज़्यादा फैक्टर हैं। एक ये नंबर मैंने इस तरह से लिखे हैं कि ये जल्दी देखो, ये सभी जो हैं composite numbers हैं और टू की टेबल में आ रहे हैं, तो इनको कट करना जल्दी होगा। मैंने इस तरह से इन नंबर को अरेंज किया है। ये सभी जो हैं composite numbers हैं, because all these numbers are divisible by two and all of these number have more than two factors, so these numbers are composite numbers. देखिए कितनी आसानी से हमने composite numbers को निकाल दिया। नेक्स्ट नंबर इज थ्री। थ्री के दो फैक्टर हैं, एक वन है और एक थ्री है। ये वन से कैंसिल हो रहा है और थ्री से कैंसिल हो रहा है, किसी और नंबर से कैंसिल नहीं हो रहा। So we have second prime number as three. तो थ्री हमारा जो है सेकंड Prime number है। फर्स्ट Prime number क्या था? टू, और अब क्या हो गया? थ्री। अब थ्री की टेबल में जो नंबर आते हैं वे सभी नंबर composite numbers होंगे, because all of those number have more than two factors.
सिक्स यहाँ थ्री की टेबल में आता है, लेकिन पहले कैंसिल हो चुके हैं। नाइन है, नाइन के दो से ज़्यादा फैक्टर हो गए, ये अपनी टेबल में आता है नाइन की में, थ्री की टेबल में आता है और वन की टेबल में। So it has three factors, so it is composite number. Three nine के बाद ट्वेल्व, ट्वेल्व के बाद फिफ्टीन, एटीन। जो नंबर हमने पहले कैंसिल कर चुके हैं उन नंबर को दोबारा कैंसिल करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वो composite numbers हो गए। अब मैंने इस नंबर को इस तरह से अरेंज किया है कि इस कॉलम में, इस कॉलम में सभी जो हैं composite numbers हैं जो थ्री की टेबल से कैंसिल हो रहे हैं। यहाँ पर ये पहले कैंसिल हो चुके हैं, ये नाइन से नाइन वाली टेप कॉलम, ये सभी नंबर जो हैं थ्री से कैंसिल हो गए। Clear. Next number is five. अब फाइव को चेक करते हैं कि ये Prime number है या composite numbers है। फाइव वन की टेबल में आता है और फाइव अपने आप से भी कैंसिल हो रहा है और किसी और की टेबल में ये नहीं आता, इसलिए फाइव जो है एक Prime number है। So third prime number is five. Next हमने फाइव की टेबल के सभी नंबर्स को कैंसिल करना है। ये मैंने एक लिस्ट बना रखी है अलग से जिसमें फाइव के सभी नंबर्स आ रहे हैं। ये फाइव, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, इन सभी नंबर को भी हम जो है कैंसिल कर देते हैं जो फाइव की टेबल में आए हुए हैं। जो पहले कैंसिल हो चुके हैं उनको दोबारा कैंसिल नहीं करेंगे। Thirty, thirty five, forty, forty five, fifty, fifty five, sixty, sixty five, seventy, seventy five, eighty, eighty five, ninety, ninety five, one hundred five, one hundred ten, fifteen, one hundred twenty, one hundred twenty five, thirty. ये लिस्ट में भी आप मैच करते जाएं। One thirty, one thirty five cancel हो चुके हैं, वन फोर्टी कैंसिल हो चुके हैं, one forty five, one fifty, one fifty five, one sixty और one sixty five, one seventy, one seventy five, one eighty, one eighty five, one ninety और वन नाइन्टी फाइव, टू हंड्रेड। यानी कि हमने वे सभी नंबर भी कैंसिल कर दिए जो फाइव की टेबल में आते हैं। नेक्स्ट अब हमारे पास नंबर आ गया है, वो नंबर है सेवन। अब सेवन के फैक्टर देखो, सेवन के कितने फैक्टर हैं? ये क्या ये वन की टेबल में कैंसिल हो रहा है? यस। क्या ये सेवन की टेबल में कैंसिल हो रहा है? यस। क्या किसी और टेबल से कैंसिल हो रहा है? नो। तो फोर्थ Prime number हमारे पास आ गया सेवन। इसके भी केवल दो ही फैक्टर हैं, वन और seven. So it is fourth prime number. और अब हमने उन सभी नंबर को कैंसिल कर देना है जो सेवन की टेबल में आते हैं और टू हंड्रेड से कम है। जो जो नंबर आते हैं जो पहले कैंसिल हो चुके हैं उनको दोबारा कैंसिल करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जो बच गए हैं उनको हम कैंसिल कर देते हैं। Seven, fourteen, twenty one, twenty eight, thirty five, पहले कैंसिल हो चुके हैं। फोर्टी टू, फोर्टी नाइन, ये फोर्टी नाइन के बाद फिफ्टी सिक्स कैंसिल हो चुके हैं। Sixty three, seventy, seventy seven, eighty four, ninety one, ninety eight, ninety eight के बाद one hundred five, one hundred twelve, one hundred nineteen, one twenty six और उसके बाद one hundred thirty three, one forty, one forty seven, one fifty four, one sixty one, one sixty eight, one seventy five cancel हो चुका है, वन एट्टी टू कैंसिल हो चुका है, वन हंड्रेड एटी नाइन कैंसिल हो चुके हैं, वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स कैंसिल हो चुके हैं। ये हमने वे नंबर कैंसिल कर दिए जो सेवन की टेबल में आते हैं। क्लियर। नेक्स्ट जो नंबर बचा हमारे पास वो नंबर है इलेवन। इलेवन। अब इलेवन के फैक्टर चेक करो, क्योंकि एट नाइन टेन कैंसिल हो चुके हैं, तीनों कैसे नंबर हैं, composite numbers. अब इलेवन के फैक्टर चेक कर लेते हैं हम, इलेवन के फैक्टर कितने हैं। क्या ये वन की टेबल में आता है? यस। क्या ये इलेवन की टेबल में आएगा? यस। तो यानी कि इसके केवल दो ही फैक्टर हैं, तो इसलिए इलेवन जो है हमारे पास फिफ्थ prime number है। Eleven is fifth prime number. अब हमने उन सभी नंबर को कैंसिल करना है जो इलेवन की टेबल में आते हैं। इलेवन, ट्वेंटी टू, थर्टी थ्री, ये सभी नंबर जो हैं इलेवन की टेबल में आ रहे हैं और इनमें से लगभग मोस्टली नंबर जो है कैंसिल हो चुके हैं, फिर भी चेक कर लेते हैं। Eleven, twenty two, thirty three, forty four, fifty five, fifty और sixty six, seventy seven, eighty eight, ninety nine, one hundred ten, one hundred twenty one, ये कैंसिल नहीं हुआ है इसमें, तो इसको हमने कैंसिल कर दिया। वन हंड्रेड ट्वेंटी वन के बाद वन हंड्रेड थर्टी टू कैंसिल हो चुके हैं, वन फोर्टी थ्री नहीं कैंसिल हुआ, अब कैंसिल कर दिया। वन फिफ्टी फोर कैंसिल हो चुके हैं, वन सिक्सटी फाइव कैंसिल हो चुके हैं, वन सेवेंटी सिक्स कैंसिल हो चुके हैं, one hundred eighty seven, one hundred eighty seven अब कैंसिल हुआ। उसके बाद वन हंड्रेड नाइन्टी एट कैंसिल हो चुके हैं। ये थे हमारे पास वो नंबर जो इलेवन से डिविजिबल हैं। नेक्स्ट जो नंबर है वो है थर्टीन। Next number is thirteen. Thirteen को चेक करते हैं, क्या थर्टीन prime number है? थर्टीन वन की टेबल में आता है, थर्टीन अपनी टेबल में आता है, ये थर्टीन किसी और की टेबल में नहीं आता है। इसके केवल दो ही फैक्टर हैं, इसलिए थर्टीन हमारे पास क्या आ गया कि prime number आ गया। अब थर्टीन की टेबल से लगभग सभी नंबर कैंसिल हो चुके हैं जो थर्टीन की टेबल में आते हैं। थर्टीन की टेबल की भी मैंने एक लिस्ट बना रखी है, ये उसकी लिस्ट है। Thirteen, twenty six, thirty nine, fifty two, sixty five, seventy eight, सभी नंबर जो हैं जो 13 की टेबल में आ रहे हैं वो कैंसिल हो चुके हैं। नेक्स्ट इज़ 17। क्या 17 Prime number है? यस, इसके केवल दो ही फैक्टर हैं, 1 और 17, इसलिए ये भी एक Prime number है। अब यहाँ पर दो Prime number आ गए, 13 और 17 जो लास्ट है, इन दोनों की मल्टीपल करके देखो। 13 और 17 के अगर हम मल्टीपल करेंगे तो 17 थ्री जा 51, 5 17 वन जा, यानी कि 221। और 221 जो है ये 200 के बाद का नंबर है, इसलिए अब जो बाकी नंबर बच गए हैं वे सभी नंबर हमारे जो हैं Prime number हैं। कौन कौन से बच गए? 17 के बाद 19, 19 के बाद 23, 29, इनको सर्कल कर देते सभी नंबर को, 31, 31 के बाद 37। All these numbers are prime number because all, all of these numbers have only two factors, 1 and itself. 73, 79, 83, 89, 97, 101, 103, 107, 109, 113, 100, इसके बाद 131, 137 और 149, 151, 157, 163, 167, 1, ओ हेलो स्टूडेंट्स, 169 भी जो है ये composite numbers है because it is in the table of 13। ये 13 की टेबल में आता है 169। ये उस वक्त पहले जो है कैंसिल नहीं किया, इस वक्त इसको कैंसिल कर दिया है। और एक नंबर ये सर्कल करना रहेगा इधर 139, 139, ये 139 भी हमारे पास। इसके बाद वाले नंबर 173, 179, 181, 191, 193, 197 और 199, all these numbers are prime number. इन सभी Prime number की मैंने एक लिस्ट भी बना दी है और ये लिस्ट है, ये prime numbers from 1 to 200, तो 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 और ये 97 तक के। ये फर्स्ट 25 Prime numbers हैं जो 1 और 100 के बीच में हैं। और उसके बाद 101, 103, 107, 109 एंड सो ऑन 199 तक ये वो Prime number है जो 100 और 200 के बीच में है। अगर इन सभी नंबर्स को हम काउंट करें तो ये 46 Prime number बनते हैं जो 1 और 200 के बीच में है। टोटल 46, 25 Prime numbers हमारे 1 200 के बीच में और 101 और 200 के बीच में 21 Prime numbers हैं।
क्लियर? बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये डिमांड थी कि सर जो है एक ऐसी वीडियो बनाए जिसमें वन से टू हंड्रेड तक के prime numbers हों। तो आज मैंने ये वीडियो बनाई है जिसमें वन और टू हंड्रेड के बीच में जितने भी prime numbers हैं उनको कैसे फाइंड आउट करते हैं उसका मेथड मैंने आपको बताया। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो को आप जो है सबसे ज़्यादा लाइक देंगे। Okay, thank you, thank you all of you, thank you.